स्टोरी है जिसको मैं पिछले काफी साल से फॉलो कर रहा था और मैंने उसके लिए थोड़ी मेहनत करी तो विदेश मंत्राले से कन्फरमेशन लिया नियॉक के युएन युनाइटेड नेशन से कन्फरमेशन लिया हम लोगों ने फॉरिंड पॉलिसी कवर करने वालों ने उसका कारण बताते हैं जो भी बीजेपी को बहुत लंबे से अनिमेश भाई मेरे साथ 15-17 साल से बीजेपी कवर कर रहे हैं यह जानते हैं कि नरेंदर बोधी विश्वनेटा होना चाहते थे और विश्वनेटा होने के लिए आपको युएन का जो महासची होना है क्योंकि उन्हें मालूमें कि वो एक ऐसी जगह जहां से वो पूरी क्योंकि भारत का जो काम था वो होगा डॉक्टर हर्श वादान हमारे साथ इस वक्त बातचीत करने के लिए मौझूद है डॉक्साब बहुत स्वागत है आपका एंडिया न्यूज में चेहरा तो आपका खिला हुआ और मुस्कुराता हुआ नजर आ रहा है मतलब यूर रेस्टिंग अशूर्ट नहीं आपको मेरे को कभी आपने मुझे टेंशन में देखा है कि आज तक ये बताइए बात आपकी दुरस्ट है लेकिन वो 40 वाट आज 60 वाट दिखाई दे रहा है नहीं ऐसा कुछ नहीं है कोई परिवर्तर नहीं है जैसा मैं रोज रहता हूँ वैसे ही आज हूँ और कि असल में इस बार जो वोट डला है वो किसी मुद्दे पर और किसी पार्टी पर नहीं डला है सिर्फ एक व्यक्ति के नाम पर डाला गया है और वो है प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी आपको क्या महसूस हुआ कैमपेन के दौरान, लोगों से मुलाकात के दौरान मुझे लगता है कि डौक्टर हर्षवरदल की दौरान की तौर्ध नाम पर बोला है मुझे ये महसूस हुआ की मुझे ये महसूस हुआ की पढ़ान मंतरी नरेंदर मोधी जी के कामों को जो उन्होंने सारे देश के सब शेत्रों के लिए समाज के सब वर्गों के लिए बहुत महनत बहुत इमानदारी और बहुत निश्टा से पांच साल किये और उसके परसेप्टिबल और मैजरेबल रिजल्स देश ने देखे सारे दुनिया का नाम उन्होंने भारत का पूरे दुनिया में रोशन किया और लोग इसको महसूस करते थे कि नरेंद्र मोदी जी का दिल जो है इस देश के लोगों के लिए उनकी समस्याओं के समधान के लिए गरीबों के लिए धरकता है और इसलिए ये आपने काना नरेंडर मोदी जी, नरेंडर मोदी जी के काम और नरेंडर मोदी जी ने जो भारक को एक्जेम्पलरी लीडर्शिप प्रोवाइड की इसके लिए लोगों ने वोट किया है लेकिन डॉक्टर हर्षवर्धन आप उन लोगों में से एक हैं जो जिनका अपना मास फॉलोइंग है जिनको लोग बड़ा पसंद करते हैं लीडर के तौर पर अपार सने और आशिरवाद 25 साल भी मिलता रहा और चुनाब के समयवी व्यक्तिकत तौर पर भी बहुत आशिरवाद मुझे लोगों का मिला लोगों ने बहुत हिदे की गहराईयों से अपना सने बरसाया साथ में मैंने ये भी महसूस किया कि लोगों के मन में नरेन मोदी जी के कामों के प्रतिवी बहुत श्रद्दा है और बहुत विश्वास है सर बड़ी ख़बर इस वक्की हम बता दें देश भर में वोटों की गिंती भी शुरू हो चुकी है और बहुत जल्द रुजहार आने शुरू हो जाएंगे वो भी हम दर्शकों को बताएंगे हर्षवादन जी सवाल आप से ये है कि पूरे एलेक्शन की दौरान आपने का अप फिर एक बार मोधी सरकार लेकिन आप जब की वोटों की गिंती शुरू हो चुकी है क्या आप कहेंगे कि अब होगा नहाए नहाए भी होगा और मैं ये समझता हूँ कि अब तो लोगोंने नारा बदल दिया अब तो लोग कह रहे हैं मोधी सरकार बार बार वो तो ये चुनावों के अंदर हमने नारा नी दिया ये लोगों नारा दिया था कि मोधी सरकार एक बार फिर लेकिन अब तो लोग कहने लगे हैं मोधी सरकार बार बार डॉक साब यहाँ पे एक्जिट पोल्स ने जो फिगर्स दिखाएं हैं और एक्जिट पोल्स को लेकर एक बार जल भी चुके हैं लोग भारती जंता पार्टी के समर्थक 2004 इंडिया शाइनिंग लोगों को नहीं भूलता आप डॉक्टर हैं नब्स समझते हैं आपने क्या नब्स्टर टूली है मैंने देखिए मैं एक्जिट पोल के बारे में कुछ कमेंड नहीं करता लेकिन एक्जिट पोल से पहले ही पूरे चुनाव में जो मैंने लोगों का रुझान देखा और खासकर जो गरीब लोगों का रुझान देखा जो सड़क पे रहते हैं, कोई रिक्षा चलाते हैं, कोई स्कूटर चलाते हैं, कोई सबजी बेचते हैं, कोई मजदूरी करते हैं, कोई मकान बनाते हैं, कोई सब्ताइक बजार लगाते हैं ऐसे गरीब लोगों के अंदर भी जो मैंने भावना देखी सरकार के कामों के प्रती सरकार की गरीब कल्यान कारी नीतियों के प्रती मैंने पूरे चुनाव में लगातार ये बात कही है डॉक्साब एक बात क्योंकि आप साफ़गोई के लिए भी जाने जाते हैं और ये भी बात सच है कि नोटबंदी वाले दौर में कतारों में लगे हुए कई बुजर्ग और कमजोर लोग जान से भी गए और इसको लेकर खास्तोर से कहा गया कि अर्बन जो वोटर है वो नाराज है मिडल क्लास जो वोटर है वो नाराज है छोटे उद्योग धंदे चलाने वाले जो लोग हैं वो नाराज हैं आपने क्या देखा आपने अपनी कॉंस्विएंसी में क्या देखा देखिए अगर आप सच मुझ से पूछें तो आपको पता नहीं विश्वास करेंगे कि नहीं करेंगे पूरी कंस्विएंसी के अंदर एक भी व्यक्ति ने मुझ से नोट बंदी की बात कभी नहीं की और ये नोट बंदी मेरे हिसाब से ये टेलिविजन चैनल्स पर ही इसकी बात होती है देखिए जब नोट बंदी हुई थी और लोगों को तकलीफ भी हुई थी सारा देश लाइन में लगा था लेकिन किसी ने उफ नहीं की क्योंकि किसी ने प्रधान मंत्री मोदी की नियत के उपर शक नहीं किया जी एस्टी का जहां तक सवाल है लोगों को शुरू में तकलीफ हुई लेकिन उनकी तकलीफों को समझकर इतने सारे अमेंडमेंट्स किये और आज भी सरकार इतनी डिसेप्टिव है और आज देखिये ना कि लाखों लोग जो है जी एस्टी के नेटवर्क में नए आ गए है जी एस्टी के बारे में भी मुझे पूरी कंस्वेंसी में किसी प्रकार से लोगों के अंदर कोई रोश नहीं मिला रादर लोगों ने का कि हम अच्छा लगता है कि ये देश के भले के लिए है एक सवाल ये भी कि आपने जो डिपार्टमेंट सम्हाला डॉक्टर हर्षवर्धन साइंस इंवारिन्मेंट क्लाइमिट चेंज आप अपनी किस उपलब्दी के हिसाब से अप संतुष्ट मानते हैं खुद को देखिए मुझे साइंस और टेक्नालोजी में काम करने पे भी इस बात की संतुष्टी है कि लगबग हर पैरामीटर में पिछले चार-पाँच साल में साइंस और टेक्नालोजी में हम दुनिया में पहली 10 पोजिशन के अंदर आ गए है आप देखिए कि सुनामी की अर्ली वार्निंग में हम नमबर वन हैं वेदर फोरकास्टिंग में हम नमबर फोर हैं नैनो टेक्नालोजी में हम नमबर तीन हैं हम साइंस के पॉब्लिकेशन में साइंस पॉब्लिकेशन के ग्रोथ रेट में हमारा 14 परसंट है दुनिया का 4 परसंट है CSIAR दुनिया के 1200 संस्थानों में पहले 10 पोजिशन के अंदर आ गया है और एंवार्मेंट का तो हमारे को इंटरनेशनल अवार्ड हमारी सरकार को मिला प्रिधान मंत्री जी को दुनिया का सबसे वड़ा अर्थ केर अवार्ड मिला जो क्लाइमेट पॉलिसी के लिए दुनिया के टॉप 100 अर्डॉक साब आपको यह बताते हैं कि कुछ रुजान मिल रहा है शाली नहीं बताएंगी तुमारा माश्वादर जी हम आपके पास आएंगे लेकिन रुजाना ने देखिए शुरू हो गया है रुजानों में एंडिये 6 सीटों पर आगया है बड़ी खबर इस वक्ति दर्शकों को हम बता रहे है यूपिये 2 सीटों पर आगया है और अंडिये के अगर हम बात करें तो अंडिये 10 यूपिये 2 अधर 0 6 से 10 हो गई है अंडिये की सीटों पर देखें यह बढ़ता जा रहा है ग्राब जो 6 सीटों पर आगया है यह तो यह निमिश यह तो यह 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 तो लग रहा है क्योंकि पोस्टल भी बहुत आ गये थे शुबरत साब भी हमारे जुड़ गया है बहुत स्वागत है सर आपका इस चर्चा में शुबरत साब अभी तमाम दावे वेस्ट बेंगॉल को लेकर टीमसी के चल रहे है 35-37 से नीचे कोई वहाँ टीमसी वाला भी नहीं जा रहा है नमबर एक और कुछ दिर पहले मम्ताब एनर्जी आज सिंथसाइजर लेके बाठी है उसमें कोई धुन बजा रही थी हो नहीं साथ ही चले है रोम जल रहा है और नीरो बांसी बजा रहा था जिस राजी मैं है पंचाय चुनाओं में पंचे नहीं जाके लोपाए तो दूम को नहीं चलती है तो उसलिए अगर मुझाति स्याथिस कह रहे है अब सभी नहीं हांगे करत पर यह है कि मौपर बिजेभी का बड़ा है परन्तु अब मौपर रिगिंग होती है अब रिगिंग आज से नहीं है रिगिंग और इस सुबहर्टा से नहीं है वहां तो रिगिंग जो है तो रिगिंग वहां के सभाव है NDA 14, UPA 4, Other 0 डॉक्टर हर्षवर्दन हमारे साथ जुड़े हुए डॉक्टर हर्षवर्दन ये डॉक्टर हर्षवर्दन अब हमारे साथ नहीं है अभी वह हमारे साथ है नहीं है पर एक बात उस पर दो चीजें दो सवाल खड़े हुए पहली बात डॉक्टर हर्षवर्दन जीतेंगे अपनी जगह और यदि NDA आती है तो सवाल सबसे बढ़ा ये है कि डॉक्टर हर्षवर्दन जैसे वैक्ति को क्या मोदी सरकार में इस बार कोई अहम रोल मिलेगा क्योंकि हमने पास साथ देगा ये प्रदान मंतरी का विशेशा धिकार है और ये उन पर छोड़ दिया जाना चाहिए अभी अगर आप चहल साब होते और उनसे पूछते तो यही जवाब मिलता मैं उनकी कमी पूरे किये देता हूँ लेकिन लेकिन शाइना एंसी जुड़ी वही है अजीत मदोला साथ जुड़ गया है और वो नोटबंदी को लेकर अभी जो बात होई लेकिन जो हर अपते वसूली होती है वो रुकी भी है आप यह समझें इस रात को व्यापारी जो है कुछ हो जाए बीजेपी के सासन में सबसे जाजा सुरक्षित महसूस करता अपने को और जो बारबरी बड़ी की वापारी ब्यापारी काता है यार हर अपते हमें वसूली देने पड़ती है पुलिस वाले को कोई गुंड आता है तहले पांसुर रुपे दे कोई काता हजार रुपे दे तो वो रुख जाती है बीजेपी के सासन में तो इसलिए नोट बंदी मुद्दा नहीं बन पाया कॉंड नहीं मेहमान हमारे साथ जुड़ रहा है शाली नहीं उनसे आपका इंट्रोडक्शन कराएंगी और फिर हम उनसे कुछ बातचीत करते हैं चलिए सबसे पहले तो बीजेपी से हमारे साथ शाइना एंसी जुड़ गई है तो उनका रुख लेते हैं शाइना जी और दूसरे मेहमान संजे चोकर साथ भी हमारे साथ जुड़ गए कॉंग्रेस से और स्वाती सिंग भी हमारे साथ इस चर्चा का हिस्सा होंगी लेकिन शाइना से आप सवाल ले रही है चल यह शाइना जी से यहाँ पर हम सवाल ले लेते हैं शाइना जी अभी यहाँ पर बात हो रही थी नोट बंदी की और जीस्टी की और अभी जैसा कि यहाँ पर हमारे साथ वरिष्ट पत्रकार जुड़े वे हैं उन्हों रे कहा भी कि नोट बंदी का और GST का उत्ता खास असर दिखाई दिया नहीं क्योंकि उत्तर प्रदेश में उसके बाद आपने चुनाव जीते गुजरात में GST के बाद ही हाला कि बहुत अच्छा प्रदर्शन नहीं था लेकिन फिर भी BJP को किसी तरह से जीत हासल हो गई गुजरात के उपर मैं खास तोर पर यहां आपसे सवाल पूछना चाहूंगी कि इस बार गुजरात में आप कितनी सीटे दे रही है क्योंकि विधान सबाच चुनावों के नतीजों से अगर हम जोड करके देखें तो क्या 26 की 26 होगी आपकी बिल्कुल क्योंकि मुझे लगता है कि गुजरात का गर्फ है प्रधान मंतरी मोदी जी गुजरात का गर्फ है अमिच्छा जी और गुजरात की जनता जानती है कि एक क्लीन अप ड्राइव की आवशकता थी इस वजर से नोट बंदी हो या फिर जी एस्टी हो हम चाहते हैं कि सिस्टम्स इन प्लेस आएं प्रधान मंतरी मोदी जी ने एक मात्र उपाए उनका है वो है सबका साथ सबका विकास और इसका मतलब है कि एक इंक्लूजिव विजिन प्लान जहां आप देश के नोचते हैं इंक्लूजिव ग्रोथ जिसको कहा जा रहा था यूपी ए के समय में उसको आप लोगोंने नाम दिया सबका साथ सबका विकास लेकिन क्या वाकई ऐसा है कि हर एक सेक्शन के हर एक सोशियो एकॉनमिक सेग्मेंट को आप लोग हमेशा साथ में क्या ये मुमकिन ही है क्या रियलिस्टिक लिए कि हर एक सोशियो एकॉनमिक सेग्मेंट को हम साथ में हमेशा लेकर चलें एज़ा पॉलिटिकल पार्टी स्वाति सिंग जी आपकी टिपनी क्या है इसमें स्वाति जी आवाज मिल रही है आपको का जाता है कि कई बार कुछ नरे ऐसे रखेंगगा चिर्म कॉ리ंट किया था एक एक नरा उच्छाला गया था सबका साथ सबका विकास हर एक सोशियो एकॉनमिक सेगमेंट को साथ में लेकर चलना ये सिर्फ नारे की बात है या असल में हकीकतन ऐसा हो भी सकता है क्योंकि भारती जन्ता पार्टी से मिडल क्लास नाराज है ऐसी बाते हमको सुनने को मिली इस चुनाओ के दोरान देखे मैं आपको बताना चाहूंगी कि जो अभी आपने बोला कि मिडल क्लास नाराज है बीजेपी के सरकार से ही अमूदी जी से आपको बताना चाहूंगी कि अगर ऐसा होता तो जिस तरीके से एक्जिट पॉल में दिखा रहे हैं कि सारे 300, 330, 37, 300 इस तरह का जो एक्जिट साथ सबका विकास की बात की कि क्या हम सभी अवर्ग के लोगों को साथ लेकर चल सकते हैं क्या ऐसा हो सकता है क्या ऐसा हो सकता नहीं ऐसा पांट पिछले पांट सारों में ऐसा हुआ है और उसी का नतीज़े हम 2019 में सुन रहे हैं और उस शाम तक में चीज़े धरातल पर भी संजय चोकर साथ से इसका जवाब ले लेते हैं चोकर साथ ये नजर आए कि आपको वाकई सबका साथ लिया गया है और सबका विकास हुआ है देखे सबका साथ लेकिन दो लोगों का विकास नरेंदर मोदी और अमिच शाह का विकास हुआ है बाकी किसी का नहीं हुआ है और अगर आप पूरे चुनाओ को अगर आप देखेंगे जिस तरीके से आप देखें दोजार चोदा में जब सरकार बनी थी तो बड़े मुद्दे थे बरस्काचार, महंगाई, रोजडार और मैं इस चुनाओ को देख रहा हूं पूरा देश दे जो एक चुनाओ में बुद्दे होते हैं, महंगाई, ब्रस्काचार, रोजडार और अगर ये सबका साथ सबका विकास की बात ही तो ये अपनी सारे मुद्दों के दिमाते क्या का हूं हुआ है, मैं ये मानता हूं कि कोई कोई विकास नहीं हुआ, जमीन के अगर आप जाए संजेच चोकर साब आपके कानों के लिए कुछ शहद अमेठी से राहूल गांधी आगे चल रहे हैं, फिलहाल ये ख़बर है, जी अपनी बात के ये है, संजेच जी लेकिन मेरा एक सवाल आप से ये है, कि अगर आपकी बात मान भी लेकि बीजेपी के लोग बात, आपको प पूरा नहीं कर पाई बीजेपी, बावजूद इसके क्या आप एक बड़ा नेता, बड़ा चेहरा सामने नहीं रख पाए और यहीं वज़ा थी कि लोगों ने सोचा आप्शन नहीं है, तो नरेंदर मोदी क्यों नहीं आप भुना नहीं पाए, क्या आप बीजेपी से जो पांस साल में, चाया वो किसानों की बात है, चाया युवाओं के रोजगार की बात है, सारे मुद्धों को मजबूती से उठाया है, और यह तो जनता के उपर आप किसको वोट देंगे, किस तरीके से, लेकिन कोई देश का आदमी पूरे लोगों ने देखा कि पूरी मजब मुद्धी के साथ सारे मुद्धे उठाये हैं, और आप देखिए स्टेटों में, कितना बढ़िया जब से राहूल जी अध्यक्ट्स बने, हम मध्य परदेश, राजस्तान, गुच्छतिसगर, सारी स्टेट हम गीते हैं, और यह तर्टी, UPA 19, अदर्स 0, फिलहाल यह फिग पर वीजेपी आगे चल रही है, तो दो राज्यों के रुजान भी आने शुद्धी